हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारी देसी रसोई में। आज हम बना रहे हैं चिकन टिक्का। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं, आप घर पर इसे ज़रूर ट्राई करें। आज हम बना रहे हैं चिकन टिक्का। इसके लिए हमें बोनलेस चिकन चाहिए, बिना हड्डियों वाला। इसके लिए हमें गरम मसाला चाहिए, काली मिर्च 1 टीस्पून, 2 बड़ी इलायची, 3 छोटी इलायची, 7-8 लौंग, थोड़ी सी तज की लकड़ी, कसूरी मेथी, आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ी सी जायफल और जावित्री, कलर हमें चाहिए थोड़ा सा, दही 100 ग्राम, मिर्च, नमक, लहसुन और अदरक का पेस्ट, और हमें चाहिए बटर। चटनी के लिए हमें चाहिए हरी धनिया, हरे मिर्च, थोड़े से लहसुन, 1 चम्मच नमक और अर्कनाना वाइट विनेगर। सारे मसाले हमें पीस लेने हैं और ज़ीरे को हमें भून कर पीसना है। पीस को हमें इस तरह से काट लेना है थोड़े पतले टुकड़ों में, और ये जो टुकड़े लगे हुए हैं ये हमें निकाल देना है। ये सारे पीस हम इसी तरह से काट लेंगे। ये पीस कट गए हैं। अब इसमें हम नमक, मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट खूब अच्छी तरह से मिला देंगे। कच्चे में ही हमें मिलाना है। सारे मसाले हम कच्चे पीसेंगे, ज़ीरे को भून कर पीसेंगे। हम कढ़ाई में थोड़ा तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। और इसमें कोई और सामान नहीं डालना है, सिर्फ डायरेक्ट गोश्त ही डालना है। अब ये अदरक लहसुन नमक मिर्च लगा हुआ चिकन हम इसमें डाल देंगे। अब इसे थोड़ी देर पकाएंगे। जो पानी इसमें से निकलेगा वो पानी सूख जाने तक, जल जाने तक हम इसे पकाएंगे। अभी हमारा चिकन तैयार हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। हम चिकन में सारे मसाले मिलाएंगे। कसूरी मेथी, इसे हम अच्छे से मल देंगे, महीन हो जाएगी। 1 चम्मच हम डालेंगे गरम मसाला। हमारा मसाला पिस गया है। अब हम इसमें डालेंगे दही, और ये जो हमने कलर लिया था इसे डालना है। इसे पानी में घोल के डालेंगे। ये कलर हम पानी में मिक्स कर लेंगे।
और ये कलर भी मिक्स करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे चिकन में सारा मसाला अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसे मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। जितना ज़्यादा टाइम हम इसे रखेंगे इसकी खुशबू अंदर तक जाएगी, सारे पीसों में अंदर तक इसकी खुशबू चली जाएगी। फिर हम इसे भूनेंगे आग पर।
टिक्के भूनने से पहले हम चटनी तैयार कर लेंगे। हरी धनिया, हरी मिर्च 5-6, 3-4 कली लहसुन और नमक।
चटनी तैयार हो गई। अब हम इसमें मिलाएंगे अरकनाना सफ़ेद सिरका। ये 2 या 3 स्पून आप टेस्ट के हिसाब से मिला सकते हैं। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और ये ख़राब भी नहीं होगी। गार्निश के लिए हम प्याज लेंगे, सफ़ेद सिरका लेंगे और इसमें थोड़ा सा कलर हम डालेंगे और नमक ऐड करेंगे साथ में। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। टिक्के भूनने के लिए हम आग तैयार कर लेंगे। खूब दहकते हुए आग होनी चाहिए। रोस्ट करने के लिए हम ये टिक्के इन तीलियों में लगाएंगे। रोस्ट होने के लिए रख देंगे। अब इन्हें हम धीमी आंच पर रोस्ट करेंगे इसी तरह। अगर आपके पास ओवन है तो अब आप ओवन में कर सकते हैं, हीटर पे कर सकते हैं या फिर तवे पर भी इन्हें रोस्ट कर सकते हैं। ये हल्की हल्की से भुनने लग गई हैं। अब हम थोड़ा ऑयल लेंगे और कपड़े के स्टिक में लगाकर ऐसे फुलहरी बना लेंगे और ये तेल हम इन पर हल्के हल्के से लगाएंगे। इसी तरह से घुमाना है। ये देखिए इधर से सिक रही हैं। इसी तरह से पूरी तरह भून लेना है। ये टिक्के हमारे तैयार हो गए। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। हमारे टिक्के तैयार हो चुके हैं। अब हम इस पर बटर लगाएंगे। हमारे चिकन टिक्के तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें बटर मिलाएंगे और इसे गार्निश करेंगे। ये जो हमने प्याज बनाई थी और ये चटनी के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ज़रूर एक बार इसे ट्राई करें। होते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.